ये वाटर इफेक्ट कैसे बनेगा चलो देखते हैं। वाटर इफेक्ट के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको अपने जो मटेरियल है उसको थोड़ा सा कर लेते हैं इधर पे ब्लैक। इधर पे आप ब्लैक करने के बाद फिर इधर पे हम लोग करेंगे इसको भी और थोड़ा रिफ्लेक्टिव इस तरह से, और थोड़ा इसको भी हम लोग कर लेते हैं रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन को बंद, और यहाँ से जो रिफ्लेक्शन है उसको भी मैं कर देता हूँ इस तरह से रिफ्लेक्टिव। और जितना अगर मेरे को थोड़ा सा रिफ्लेक्टिव अगर कम चाहिए तो मैं कम कर सकता हूँ, अगर मेरे को हंड्रेड परसेंट चाहिए तो मैं हंड्रेड परसेंट कर सकता हूँ। तो हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन आ गया यहाँ पर। हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन आने के बाद फिर इधर पे आपको थोड़ा सा ग्लॉसनेस अगर ऐड करना है, थोड़ा सा अगर कलर के अंदर थोड़ा अलग से थोड़ा मिक्स कलर चाहिए, जैसे कि मिक्स कलर मीन्स यानी कि इसके अंदर थोड़ा सा इधर मट्टी जैसा कलर लुक आना चाहिए, तो वो भी कलर के लिए आप यहाँ से ऐड ऑन कर सकते हो। जैसे अगर मैंने इधर पे कोई दूसरा कलर ऐड किया तो उस तरह का वो ब्लू कलर शेड में आने लग गया। तो अगर मेरे को थोड़ा सा मट्टी कलर यानी थोड़ा येलो टोन, थोड़ा सा मिक्स जो ब्राउन टोन होता है वो चाहिए मुझे, तो वो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा। तो उस तरह का सेलेक्ट करके फिर ओके कर लेते हैं। फिर उसके बाद हम लोग नीचे की तरफ चलते हैं। यहाँ पर फॉग कलर में अगर आपको कुछ ग्रीन टोन देना है हल्का सा, तो इधर से आप हल्का सा ग्रीन टोन दे सकते हो अपने वाटर के ऊपर। हल्का सा ग्रीन टोन आ गया, अंदर की तरफ से ग्रीन री हल्का सा आ चुकी है, ठीक है, यहाँ से। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, सीधा जाना है मैप के अंदर। मैप के अंदर जाने के बाद आपको जाना है बम्प में। बम्प में क्लिक करना है। बम्प में आप ले सकते हो नॉइस, नॉइस को सिलेक्ट कर लिया। नॉइस को सिलेक्ट करने के बाद फिर आप देख सकते हो थोड़ा सा ऊपर नीचे होने लग गया है। यहाँ पर देख सकते हो इधर पे काफ़ी हद तक ऊपर नीचे हो रही है, मगर कि उतना ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा ही हो रही है। तो इसको आप चेंज कर सकते हो, इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप इसको क्या करोगे, इसके अंदर आपको अगर इसको थोड़ा सा और बारीक करना है इसकी वेव को, तो इसकी वेव को मैं कर देता हूँ टेन। तो आप देख सकते हो इधर पे वेव्स ऊपर नीचे आने लग गई है। और इधर पे मैं बाकी सारी चीज़ों को वैसे ही रखता हूँ जैसा है वैसे ही, और कुछ भी छेड़ता नहीं यहाँ पर, जैसा है नॉर्मल वैसे ही अगर रखेंगे तो ये इस तरह का लुक इसमें आ रहा है। अगर आप इसकी वेव को और भी कम बारीक करना चाहते हो तो सीधा आप इसके वेव को कम करने के लिए आप यहाँ से थोड़ा और भी कम कर सकते हैं। अभी ये वेव काफ़ी ऊपर नीचे हो रही है, बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रही है, तो इसको हम लोग कम कर सकते हैं जितना मुझे कम चाहिए। जैसे इधर थर्टी की वैल्यू है, इसको मैं कम कर देता हूँ, जैसे दस या पंद्रह के आसपास रख देता हूँ। तो अब इसकी वैल्यू कम होने के बाद फिर आप देखोगे इसके अंदर लुक कुछ इस तरह का आ रहा है वाटर के ऊपर। तो फिर इस तरह से आप इस तरह की वाटर इफेक्ट दे सकते हो। आपको कहीं पे भी देना है तो इस तरह का वाटर वेव जैसा लुक और रिफ्लेक्शन इस तरह का देना है तो इस तरह से आप इसको अप्लाई कर सकते हो। इस तरह के मटेरियल के बारे में और भी जानने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए।